हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग call flashlight को कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपको call flashlight को चलाना है, अगर आप लोग चाहते हो कि गाइस जब भी आपके फ़ोन में किसी का call आए, call आती है आपका जो कैमरा का फ्लैश लाइट है गाइस वो ब्लिंक होने लगे, ठीक है गाइस। तो मान लीजिए अगर आपका फ़ोन कुछ इस तरीके से बंद होगा स्क्रीन, तब भी आपके फ़ोन में call आएगा तो आपका कैमरा flashlight ब्लिंक होने लगेगा और आपको पता चलेगा कि आपके फ़ोन में call आ रहा है किसी का। या अगर आपका फ़ोन में साइलेंट मोड में है तब भी आपका कैमरा flashlight जलेगा गाइस, जो रिंगटोन वगैरह नहीं बजेगा क्योंकि साइलेंट मोड में है, लेकिन कैमरा flashlight जलेगा तो आपको पता चलेगा कि आपके फ़ोन में call आ रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में call आने पर flashlight को जला सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। call आने पर flashlight जलाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के जो है एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जिससे आप लोग call करते हो। ओपन करने के बाद ऊपर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, तो इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कॉलिंग अकाउंट्स का। कॉलिंग अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा फ्लैश ऑन call का। तो अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा तभी आपके फ़ोन में call आने पर flashlight चलने लगेगा, लेकिन अगर ये बंद रहेगा तो नहीं चलेगा। तो आपको क्या करना है, इसको ऑन करना है। इस पर क्लिक करती ही ऑप्शन ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही आपके फ़ोन में call आने पर flashlight चलने लगेगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में आप लोग call आने पर flashlight को जला सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।